माना जाता है कि भगवान भोले नात की अगर भक्त सच्चे मन से और पूरे वीधी विधान के साथ पूजा अरादना करे तो उनकी जो मनोकामना हैं भगवान भोले नात जल्द पूर्ण कर देते हैं क्योंकि भगवान भोले नात बहुत ही भोले हैं वहीं जो तिस वीदों की माने तो पूजन सामगरी में कई ऐसी वस्तुएं हैं जो भगवान भोले नात के उपर अरपन नहीं करना चाहिए इससे भगतों के उपर नकरात्मक परभाप पड़ता है क्या वह वस्तुएं सीधे हम जानते हैं देवगर के जो तिस अचार से जो तिस अचार जी कई जातक सिवलिंग की पूजा करते हैं लेकिन सिवलिंग की पूजा करते समय कई भूल भी कर बैठते हैं जैसे कई वस्तुएं हैं जो सिवलिंग पर नहीं चढ़ाना चाहिए तो क्या ऐसी वस्तुएं हैं जो सिवलिंग पर नहीं चढ़ाएं भगवान शिव की पूजा जो है वहां बहुत विधी और विधान से किया जाता है शंकर भगवान की पूजा में आपको उस पूजा से आप मनो भिलसित अपनी इच्छा के अनुसा आप फल पा सकते हैं थोड़ी सी जदी साधानी के साथ पूजा करें तो आप वो मनवानचित फल की प्राप्ति होगी जैसे कि कुछ ऐसे भी वस्तुएं हैं जिसको की सीवलिंग के उपर नहीं चड़ाना चाहिए अरपन नहीं करना चाहिए लेकिन कुछ व्यक्ति पूजा के सामानों को समझ करके अरपित कर देते हैं जैसे कि केतकी का पुस्प जो है वह सीवजी को अरपन नहीं करना चाहिए जदी आप ऐसा करते हैं तो आपको तो फल मिलेगा ही नहीं और पहले का भी फुन्मी जो है वह समाप्त हो जाएगा इसलिए केतकी के फूल को भगवान सीवलिंग के उपर नौचड़ाएं जूसरी बात है तुल्षी का पत्ता जिस तरह बिलपत्त चड़ाते उस तरह से तुल्षी का पत्ता तोड़ करके सीवलिंग पर नौचड़ाएं और चावल अरपन जो करते हैं तो अरवा चावल जो होता है वो खन्डित नहीं होना चाहिए तूटा हुआ चावज जदी आप संकर वगवान के उपर चढ़ाते हैं तो आपको उससे लाव नहीं होगा घाटा हो हल्की प्राप्ति नहीं होगी उपर से हानी होगी और नारियल मंदिर में ले जाके पोड़ते हैं तो नारियल का पानी संकर वगवान के उपर चढ़ता ही नहीं है इसलिए नारियल का पानी सिवलिंग के उपर नहीं डालना चाहिए नहीं पोड़ना चाहिए पोड़के नारियल को चढ़ाए वो ठीक है लेकिन नारियल का पानी कभी भी भूल करके सिवलिंग पर नो चड़ा है और सिंदूर सिवलिंग के बगल में असोक सुन्दरी है उस जगा आप चड़ा है वही आप पारवत्ति है वहाँ चड़ा है लेकिन सिवलिंग के उपर सिंदूर अरपन नो करें